दोस्तो आप सभी का स्वागत करता हूँ एक बार फिर से आपके और हमारे यूट्यूब चैनल प्राचीन परमपरापर दोस्तो सुपन विज्ञान एवं सुपन सास्त से जुड़े एक नए रादसे के बारे में आज एक बार फिर से हम लोग बात करेंगे दोस्तो आज के विडियो में दोस्तो हम लोग जानेगे कि यदि आप अपने सुपन में परमपिता परमेश्वर भगवान सिप का मंदर देखते हैं तो इसका क्या मतलब हो सकता है कि आने वाले निकट जीवन पर आप पर इसका क्या परभाव पड़ेगा आखिर किस ओर संकेत करता है दोस्तो सुपने में भगवान महादेव जी का मंदर का दिखाई देना तो आईए जानते हैं दोस्तो सुपन सास्तर इस भी से में यह कहता है कि यदि आप इस चमतकारिक सुपन को देखते हैं तो यह आपकी आध्यात्मिक जागरण की प्रक्रिया का सुरुआच होने का संकेत माना जाता है यह फिर कहा जाए दोस्तो कि आपकी अव आध्यात्मिक उन्नती सीग्री ही होने वाली है यह सुपने दोस्तों आपकी कुंडिली जागनर की ओर भी संकेत करता है सकरात्मक रूप से दोस्तों निकट जीवन में आप जिस भी कारिकों करने का प्रयास कर रहे हैं यह सुपने आपको संकेत दे रहा है कि वह जल्दी सफल हो सकता है और यह सवपन दोस्तों आपको सवभाग से फ्राप्त होता है यह सवपन हर किसी को नहीं आता तो दोस्तों यदि आपको ईस्वरी सवपन आते हैं तो आप बहुत ही सवभाग साली आपको खुद को मानना चाहिए क्योंकि यह सुपन आपकी सबी मन और कामनाओं को पूर्ण होने की और संकेत करता है एक बात और दोस्तो जब भी आप सुपन में इस्वरे सकती यह फिर इस्वर को देखते हैं तो यह बात आपको किसी के साथ भी बतानी नहीं चाहिए सिर्प और सिर्ध खुद तक सीमित रखनी चाहिए ऐसा इसलिए दोस्तों कि यदि आप इस तरह के स्वपन किसी को बताते हैं तो जो पल आपको प्राप्त होने वाले होते हैं वह नहीं हो पाते इसलिए यदि आप इस तरह के सकरात्मक स्वभग के साली सुपने देखते हैं तो इसको आपको अपने तक ही सीमित रखना है तो दोस्तों उम्मीद करता हूं मेरे दोरा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी पसंद आई तो चैनल प्राचीन परंपरा को सब्सक्राइब लाइक से जरूर करें धन्यवाद हरहर महादेव